Welcome to Cric Science. दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से एक गेंदबाज बेहतर ढंग से बल्लेबाज को रीड कर सकता है। दोस्तों, वीडियो में बताए गए सभी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स अलग अलग सिचुएशन को ध्यान में रखकर बताए गए हैं। मैच की कंडीशंस अलग अलग हो सकते हैं, उस वक्त आप इन बातों को ध्यान में रखकर थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, बैट्समैन को हम दो प्रकार से रीड कर सकते हैं। पहला विजुअल फीडबैक से, मतलब जो दिखता है। दूसरा इनविजिबल फीडबैक से, जो नहीं दिखता है। विजुअल फीडबैक में सबसे पहले हम बैट्समैन को उसके बैटिंग टेक्निक से रीड करने की कोशिश करते हैं, जिसमें stance, footwork, batting pattern, scoring area आता है। इनविजिबल फीडबैक में बैट्समैन के पिछली हिस्ट्री, उसका स्ट्राइक रेट और उसका माइंडसेट या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हर बॉलर, फिर वह चाहे स्पिनर हो या फास्ट बॉलर, उसे जानना जरूरी होता है। तो आइए सबसे पहले बैट्समैन के स्टांस को रीड करने का प्रयास करते हैं। बैट्समैन कई तरह से खड़े होते हैं। अगर बैट्समैन का वेट हिल में है तो वह बैलेंस नहीं होगा तथा साथ ही साथ उसका फुटवर्क कम होने के साथ साथ उसका रिएक्शन भी बॉल पर लेट होगा। ऐसे बैट्समैन शॉर्ट पिच और ऊपर से स्विंग होते बॉल पर मुश्किल में दिखते हैं। दूसरा स्टांस है अपराइट स्टांस। इसमें बैट्समैन लगभग सीधा खड़ा होता है। इसमें बैट्समैन का सर बहुत ऊपर रहता है। बॉडी सीधे होने की वजह से पैर छोटा निकलता है और वह बॉल तक पहुंच नहीं पाता। तीसरा क्राउच स्टांस। इसमें बैट्समैन कुछ ज्यादा ही नीचे झुक जाता है, दोनों पैर पर जोर डालकर खड़ा होता है, जिससे वह बैकफुट पर नहीं जा पाता और बाउंसर उसे मुश्किल में डालती है। ओपन स्टांस। इसमें बैट्समैन का बैट सेकंड और थर्ड स्लिप की ओर चला जाता है, बॉडी मिड ऑन की ओर खुली रह जाती है और फ्रंट फुट लेग स्टंप से बाहर तीसरे स्टंप पर चला जाता है, ऑफ स्टंप पर नहीं निकल पाती और आउटस्विंग में बैट्समैन बॉल से दूर रह जाता है। बैट बाहर से आने के कारण बॉल की लाइन मिस करने का चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है।
आइए अब देखें बैट्समैन के फुटवर्क को। वीडियो में आप देख सकते हैं कि अभी बॉल रिलीज नहीं हुई है और बैट्समैन ने अपना फ्रंट फुट ऑफ स्टंप पर फेंक दिया है। साथ ही साथ बैट अभी नीचे है, जबकि उसे यहाँ रेडी पोजीशन में आ जाना था। यह बैट्समैन बॉल खेलने में लेट होगा और इनकमिंग बॉल पर LBW और बोल्ड का बहुत ज़्यादा चांस बन जाएगा। इसी तरह छोटा पैर निकालने वाला बैट्समैन भी ऊपर के स्विंग बॉल और तेज बॉल में परेशान रहता है। बैटिंग पैटर्न मतलब बैट्समैन के स्ट्रोक्स का पूरा बंच, वह किस प्रकार का स्ट्रोक ज़्यादा खेलता है, यह डाटा पिछले मैच से या करंट मैच से दोनों में देख सकते हैं। जैसे यहाँ बैट्समैन कट और पुल ज़्यादा खेलता है या खेल रहा है तो आप उस हिसाब से बॉलिंग कर सकते हैं। इसी तरह उसके स्कोरिंग एरिया में भी आप देखें कट पुल्स के रन ज़्यादा हैं। यहाँ इस इंफॉर्मेशन को ध्यान में रखकर विकेट टू विकेट बॉल किया जा सकता है, जिससे आपको विकेट मिलने के चांस ज़्यादा होंगे। आइए अब जानें इनविजिबल फीडबैक को। सबसे पहले स्ट्राइक रेट। एग्जाम्पल हम भारत के दो दिग्गज बैट्समैन को लेते हैं, सर वीरेंद्र सहवाग और सर राहुल द्रविड़। टेस्ट मैच में दोनों के स्ट्राइक रेट पर गौर करें तो तकरीबन आधे का अंतर है और आपने देखा ही होगा कि टेस्ट मैच में दोनों के गेम में भी यह निरंतर दिखता रहता है। तो आपको बैट्समैन का स्ट्राइक रेट उसके तेज खेलने या एंकर जैसे खेलने को बताता है। आप इस हिसाब से प्लान कर उनको आउट कर सकते हैं। माइंडसेट, यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो प्लेयर के उस दिन के बैटिंग को समझने में हेल्पफुल होगा। Situation of the match, match कैसा चल रहा है इस बात पर बैट्समैन की बैटिंग बहुत डिपेंड करती है कि वह कौन सा स्ट्रोक ज़्यादा खेलेगा। Personal information of batsman, batsman का परफॉर्मेंस उस टूर्नामेंट में कैसा चल रहा है या वह कैसा परफॉर्मेंस करने का अप्रोच रखता है, उस हिसाब से आप बॉलिंग प्लान कर सकते हैं। लास्ट मैच परफॉर्मेंस, हो सकता है कि वह बैट्समैन लास्ट मैच में 0 बनाया हो या हो सकता है कि उसने 100 प्लस किया हो। तो याद रखें यह दोनों उसके इनिंग को थोड़ा ना थोड़ा जरूर इफेक्ट डालेंगे, तो आप इसका भी फायदा अपने बॉलिंग प्लानिंग के लिए कर सकते हैं। Pitch condition, batsman pitch condition के हिसाब से भी माइंड सेट करके आते हैं। आप एज ए बॉलर इस बात को समझे, फिर बैट्समैन को अटैक करें। एक अच्छे गेंदबाज को पिच कंडीशन की जानकारी होना बहुत जरूरी है। बैटिंग पोजीशन, यह छोटे फॉर्मेट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जैसे स्लॉग में बैटिंग करना, टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करना या रन चेस करते हुए बैटिंग करना या फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करना, यह सभी उस बैट्समैन के स्ट्रोक सिलेक्शन को इफेक्ट डालते हैं। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखें।
और अपने बॉलिंग को प्लान करें। एज ए बॉलर इस वीडियो में बताई गई सभी बातों को ध्यान में रखें और कमेंट बॉक्स पर यह जरूर बताएं कि आप किस तरह से बैट्समैन को रीड करते हैं। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नया हैं तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करें। बॉलिंग करते रहें, विकेट लेते रहें।